तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में हमसे क्या पूछा गया है। Why is diffusion insufficient to meet the oxygen requirements of multicellular organism like humans? तो यहाँ पे बोला गया है कि जो multicellular organism होते हैं उसमें जो ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट होती है वो डिफ्यूजन के जरिए पूरी क्यों नहीं हो पाती, वो हमें यहाँ पे बताना है। तो इसके लिए हमें यहाँ पे पता होना चाहिए कि डिफ्यूजन होता क्या है। तो डिफ्यूजन को मैं यहाँ पे एक एग्जांपल से समझाऊंगा। मान लो कि आपने यहाँ पे एक बकेट लिया या एक बीकर ले लेते हैं। ये हमारे पास यहाँ पे क्या एक बीकर है और आपने इसमें क्या डाल रखा है, पानी डाल रखा है। और आप यहाँ पे क्या करोगे, थोड़ी सी इंक इसमें डाल दोगे। तो अब होगा क्या, ये जो इंक है थोड़ी देर बाद, मतलब यहाँ पे थोड़ा टाइम लगेगा, तो थोड़ी देर बाद यहाँ पे जो इंक है वो इस पानी का कलर यहाँ पे क्या कर देगी, चेंज कर देगी। क्या करेगी, यहाँ पे चेंज कर देगी। इसी प्रोसेस को यहाँ पे हम क्या बोलते हैं, डिफ्यूजन बोलते हैं। पर ये जो प्रोसेस है काफ़ी क्या है, हमारी स्लो है। ये प्रोसेस हमारी यहाँ पे क्या है, स्लो है, जिसकी वजह से जो ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट है वो हमारे डिफ्यूजन प्रोसेस से नहीं हो पाती। वो कौन से प्रोसेस से होती है, वो हमारी होती है हीमोग्लोबिन की वजह से, और हीमोग्लोबिन हमारे रेड ब्लड सेल्स में पाया जाता है। पहले यहाँ पे देख लेते हैं यहाँ पे आंसर में क्या लिखा हुआ है। In large multicellular organism like humans the oxygen of air will have to travel large distance inside the human body to reach each and every cells of the body. तो यहाँ पे होता क्या, जो ह्यूमन बॉडी है वो यहाँ पे क्या है, काफ़ी बड़ी है, जिसकी वजह से उसको काफ़ी ज़्यादा डिस्टेंस कवर करना पड़ता है और वो डिफ्यूजन के प्रोसेस से नहीं हो पाता। वो कौन से प्रोसेस से होता है, वो हमारे होता है हीमोग्लोबिन के प्रोसेस से। और देखते हैं यहाँ पे आगे क्या बोला गया है, डिफ्यूजन जो होता है वो काफ़ी स्लो प्रोसेस होती है। जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे एग्जांपल से समझाया था कि अगर आप यहाँ पे इंक डालते हो तो यहाँ पे काफ़ी टाइम लगता है उसको वहाँ पे घुलने में और वहाँ पे उसका कलर चेंज करने में, और जिस वजह से यहाँ पे सारी बॉडी पार्ट्स में ऑक्सीजन पहुँचाना काफ़ी कठिन काम हो जाता है। Diffusion is insufficient to meet the oxygen requirement of multicellular organism like humans because, यहाँ पे आप आंसर, ये वाला इंपॉर्टेंट आंसर है, आप ये वाली लाइन भी लिख सकते हो यहाँ पे, because the volume of human body is so big that oxygen can not diffuse into all the internal cells. तो यहाँ पे होता क्या है, जो ह्यूमन बॉडी का जो वॉल्यूम है, मतलब जो हमारा एरिया है वो यहाँ पे क्या है, काफ़ी बड़ा है, जिसकी वजह से डिफ्यूजन प्रोसेस से हमारा ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट पूरी नहीं हो पाएगी, क्योंकि जो ऑक्सीजन है वो हमारे काफ़ी इंटरनल सेल्स में जाते हैं, काफ़ी छोटी-छोटी जगह पर जाते हैं और वो डिफ्यूजन के प्रोसेस से नहीं हो पाएगी। So when the size of the multicellular organism is large then respiratory pigments, तो यहाँ पे जो रेस्पिरेटरी पिगमेंट है उसको हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, हीमोग्लोबिन बोलते हैं, और जो कि हमारे किसमें प्रेजेंट होता है, हमारे रेड ब्लड सेल्स में प्रेजेंट होता है। और जो ऑक्सीजन जो हम लेते हैं वो हम कहाँ से लेते हैं, लंग से लेते हैं, और जिसकी वजह से ये जो प्रोसेस है काफ़ी जल्दी हो पाता है। और ये प्रोसेस किस वजह से जल्दी हो पाता है, वो हमारा हीमोग्लोबिन की वजह से हो पाता है। यहाँ पे होता क्या है, जैसे कि हम यहाँ पे लंग्स के जरिए ऑक्सीजन लेते हैं तो वो ऑक्सीजन हमारे रेड ब्लड सेल्स में मिलता है और रेड ब्लड सेल्स में हमारा हीमोग्लोबिन होता है जो हमारी पूरी बॉडी में छोटे-छोटे पार्ट्स में क्या करता है, उसको ट्रांसपोर्ट करता है और जिसकी वजह से ये जो प्रोसेस है काफ़ी जल्दी हो पाती है। सेम अगर यहाँ पे हम डिफ्यूज़न के साथ जाएं तो यहाँ पे ऐसा नहीं होगा, डिफ्यूज़न काफ़ी स्लो प्रोसेस है और जिसकी वजह से वो रिक्वायरमेंट यहाँ पे पूरी नहीं कर पाएगा। तो इस आंसर में जो सबसे मेन पॉइंट था वो हमारे यहाँ पे किस पे फोकस था, हीमोग्लोबिन पे था, क्योंकि सारे काम वहाँ पे वही करता है। होप आपको ये वाला आंसर यहाँ पे समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।